पूरी दुनिया अब तक इस्राइल और हमास का जो युद चल रहा है उसकी डिस्ट्रक्टिव जो इमेजिस थी जिस तरीके की विद्वनसक तस्वीरे निकल कर सामने आई थी कोई अब तक भूल नहीं पाया चाहिए रश्या युक्रेन का युद हो या फिर इस्राइल और हम हमास का युद हो लेकिन इन सब के बीच में एक तीसरा मोर्चा खुलता को नज़र आ रहा है आपको यह बताते हैं अमारिका और ब्रिटेन की तरफ से एक स्युक्त ऑपरेशन यानि कि एक साथ एक ऑपरेशन की शुरुवात की गई है जिसमें मोर्चा खुला है यमन की हू हूती विद्रोही जो है वह यहां पर यैंगा हूती विद्रोही जहां की सरकार का नहीं चलताह वहाँ के बीच में कि अगर यह लड़ाई की शुरुआत की नीव जो है वो इसराइल हमास की युद्ध के वक्त ही रख दी गई थी जस तरीके से लगातार हूती विद्रोही जो है वो यह बात कह रहे थे कि हम हमास के सपोर्ट में हैं अब हमास के सपोर्ट में है तो क्या कुछ किया गया रिसल लाल सागर वो जगा जहांपर सबसे जादा तेल का आयात ने रियात किया जाता है तेल जाहिर सी बात है सबसे बड़ा वैपार की शित्र में जो है माना जाता है और ऐसे में ही अब ये कुछ हुआ कि जिस तरीके से इसराईल और हमास के युद की शुरुआत हुई तो हूती विद्रोहियों ने तमाम वो देश जो सपोर्ट कर रहे थे इस्राइल को उनके जंगी जाजों कहने की जो शिप्स वहाँ पर तैना थे उनको निशाना बराना शुरू कर दिया 20 से जादा हमले जो है वो जंगी जाजों पर किये गए बार बार जो है ये कोशिश की जाती रही तमाम देशों की तरफ से कि हूती विद्रोही जो है वो समझ जाए कि वो जो है बार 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 बात करने की कोशिश की जाती रही चाहे वो भारत हो अमारिका हो ब्रिटेन हो ची मीटिंग्स हुई और यह डिसाइड किया गया कि अब हूती विद्रोयों को जो है सबक सिखाना होगा तो यमन में घुसकर जो है अमेरिका और बिटेन ने एक ओपरेशन चला यह तस्वीर आप देखें दरसले जो प्लेंट टेक ओफ होता हुआ आप देख रहे हैं यह अमेरि लोग रहते हैं यानि कि जहां पर हूती विद्रोही जो है वो लगाता रह रखी है उनको लेकर जो है अब यह कोशिश की जाती रही लेकिन इन सब के बीच में आप यह समझे कि अब ऐसे में इसका असर जो है वो दुनिया पर क्या होगा क्योंकि तेल आयात निर्यात की बा करेंगे और आने वाले दिनों में अरब सागर में और भी लडाई जो है वो तीसरे मोर्चे पर जो है वो बहुत जादा बढ़ सकती है